मुझे ना आश्क पता नहीं क्यों अच्छा नहीं लग रहाथा और बहुत ज्यादा टायर्ट तो फिलिव हो रहाथा लेकिन पीसफूल नहीं लग रहा था तो मैं सोच तुके कहीं पीसफूल वाली जगा पे जाओ तो मैं हो जाती हूं रेडी और मैं ड्रेस डाल लेती हूँ और मैंने थोड़ा मेकप वेकप भी कर लिया था यह ताकि मुझे पॉजिटिव फिल हो और मैं ऐसी ही लिफ्ट के मिरर में देखके नीचे उतर जाती है और बहुत ही अच्छी धूप थी इत्ना जाधा ट्राजं तो मैंने कर लिया यह मेरे बालों की दो चुटिए त मैंने सोचा है मैं ट्राफिक क्या कर ना कर लिया फियर पहुच जाती है इस्टेशन पे। और इतनी जाधा बीड़ रश नोड़ गर्दी और मैंना सोचती हूं कभी कभी यह लोग कभी थकते नहीं होंगे क्या अलवेज हो मतलब मतलब एक गम एक्टिव रहते हैं यारे लोग सच में इदर कभी भी स्टेशन पर आती हूं न बुढ़े हो जवान हो कोई भी हो मुझे लगता है कि मैं बहीं एक थकी हुए प मैं इतना थोड़ा थोड़ा क्या सफर कर लिया पानी पियास लगी मुझे और ठक भी गई थी मैं पर मैं चट जाती हूं ट्रेन में तेकिए ये कैद भी हो सकते हैं तो मैंने लेरा एरे दिया आप लोग भी मत करना मुझे पता है आप लोग बहुत समझदार हो और आगे देखें में सब क्या हुआ और आप डायरेट वोईस अब लोग जाते हैं कभी स्कूल जाते हो टाइमिंग करेता है सुबह जाते बारा बजी अब पैसे नहीं दोंगे उसमें बेट जो रहे हैं शालों कल्कुल जो आते हैं ठीक है अब कुछ लोग बोलेंगे देखो मदद तो कर रहे हैं और वीडियो बनारी लेकिन यह कुछ खाना होगा पीना झावगा तो अब उंकी मदद दरू के जीए बस इतना है तो इं दोनों को मैंने बढ़ा दिया ठीक है फिर मैं जाती हूँ आप केल्ग बैय. कि लेकिन रहे खिंलोने बिल्सेहे अब हैं. फिर मैं निकल पदती उदर्गा की तरफ कुछ 5-10 मिनिट के दूरी पर था और मैंने ना हील डाली थी बहुत ही जादा जो मेरे एड़ी आया ना बहुत जादा दर्द कर रहे थी बहुत जादा फिर मैं पहुंट जाती उदर्गा में और जो मुंबई के लोग है वो तो बहुती बार आके गए होंगे इदर जो जो लोग आके गए है वो लोग कमेंट में जरूर बताना मुझे फिर मैं पहुच जाती हूँ अंदर और इधर एक किसा हो गया मुझे पता है वैसे कि दुपटा साथ में लेके जाना होता है लेकिन मैं लेना भूल गई तो जहां से मैंने फ्लावर लिया वही अंकल ने मुझे दुपटा दे दिया और मुझे न दुपटा बहुत ही पसंद आया था रेड कलर का था तो तो मैं उससे लेकर ना थोड़ी मटक भी रही थी देखो आप लोग अच्छा है ना आप लोग कमेंट में बताना फिर वह अंकल उदर के बोलते है कि लेडी सेक्षन उदर है और ये जैंड सेक्षन है फिर मैं पीछे जाके ना उदर थोड़ा हैंड वाश और लेक वाश करके अंदर चली जाती हूं और उदर ना थोड़ी लाइन थी मतलब पहले जैंड्स का फिर लेडीस का फिर लेडीस का फिर जैंड्स का ऐसे वन बाई वन तो मैं इदर थोड़ा टाइम वेट कर लेती हूँ फिर पहुट जाती हूँ मैं अंदर अंदर जाके बहुत ही शांत लग रहा था और मैं बहुत ही ज़ादा मत्ता डेका के पूरा प्रॉबलम क्या है अन्पीस्फूल लग रहा था ओ ऐसा बोल दिया और फिर मैं आ जाती हूँ बाहर और ये दुपटे से मुझे बहुत ही ज़ादा ऑपसेशन हो गया था पता नहीं क्यों रेड कलर था और अलग सी फिलिंग आ रहे था अच्छा लग रहा था तो मैं दो तिन सेल्फी या वीडियो निकाल लिए ये तो होता ही है फिर मुझे मि बहुत ज़ादा ये बीजना निकाले नहीं थे तो बहुत ज़ादा कड़वा लग रहा था और फिर पीरितियों में चाहे और ये व्लॉग इधर ही खतम नहीं होता है बहुत लंबा है तो बाकी क्या-क्या हुआ मैं डालती हूं नेक्स्ट व्लॉग में